जन्म नहीं हुआ होगा, इसलिए उनको जानकारी नहीं है। भारत तो उसी समय आज़ाद हो गया और इनकी आज़ादी ये अपने पिताजी से पूछते तब ना पता चलता। जब आदमी का विदाई समारोह होता है ना तो यही दुर्गति होता है, दिमाग दि, दिमाग खराब हो जाता है।
जी। विदाई होना तय है।
इसलिए इन लोगों का जो है ना दिमाग अभी ऊपर नीचे चल रहा है।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। bihar बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी का दावा है कि भारत को आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस नहीं, असली आज़ादी उन्नीस सौ सतहत्तर में मिली थी। हमारे साथ हैं पूर्व सांसद Sadhu Yadav जी। सर, पहले तो सम्राट चौधरी जो कि bihar बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनके इस बयान को कैसे देख रहे हैं कि उन्नीस सौ में भारत असली रूप से आज़ाद हुआ था?
असल में <clears throat> उनका जन्म नहीं हुआ होगा, इसलिए उनको जानकारी नहीं है। भारत तो उसी समय आज़ाद हो गया और इनकी आज़ादी ये अपने पिताजी से पूछते तब ना पता चलता कि कब आज़ाद हुआ भारत।
जी।
तो पिताजी तो कारगिल में राइफल ढो रहे थे, राइफलें लेकर भाग गए bihar कश्मीर से, तो उनको पता ही नहीं है कि कब आज़ादी हुआ, कब क्या आज़ादी हुआ, नहीं हुआ।
अच्छा।
इतना दिन वो गुलामे थे ना, मैंने इतना दिन अपने को गुलामी कबूल कर रहे हैं, पूछिए जाके।
जी। जी। वो तो कहते हैं कि असली आज़ादी चूँकि जो लोकनायक जयप्रकाश नारायण का जो संघर्ष था, जो आंदोलन था, उसके बाद ही जब सरकार बदली तभी असली रूप से भारत आज़ाद हुआ था।
तो मैंने ठीक है, तो उसमें ही थे, जयप्रकाश जी वाला आंदोलन में ही थे, कहाँ थे ही, इनका तो जन्म ही नहीं हुआ था। <laughs> तो इस तरह का बात नहीं बोलना चाहिए। भारत उसी समय आज़ाद हो गया, अंग्रेजों जब भारत छोड़ के भागे उसी समय भारत आज़ाद हो गया।
जी। लेकिन क्या लगता है कि इस तरह का बयान जो कि बीजेपी एक बड़ी पार्टी है, उनके प्रदेश अध्यक्ष की ओर से इस तरह दिया जाए, वो भी bihar जैसे राज्य के।
अब देखिए, कहने का मतलब होता है कि जब आदमी का विदाई समारोह होता है ना तो यही दुर्गति होता है, दिमाग दिमाग खराब हो जाता है।
जी। विदाई होना तय है।
इसलिए इन लोगों का जो है ना दिमाग अभी ऊपर नीचे चल रहा है। हाँ,
किस चीज़ से विदाई उनका लिखा हुआ है?
अब अब जनता को विदाई करना है, जब इसी तरह का वातावरण में ये लोग रहेंगे तो क्या होगा। माहौल देख रहे हैं कि देश का क्या माहौल बना हुआ है, तो उसी माहौल को ये लोग बिगाड़ना चाहता है कुछ कुछ बोल के।
जी। जी।
तो देश की जनता होशियार है, बुर्बक नहीं है।
जी। तो आपको लगता है कि इस तरह के बयान से बीजेपी को नुकसान होगा bihar में?
बीजेपी को तो पूरा नुकसान ही नुकसान हो रहा है। ये तो कभी इस तरह का कभी माने ऐसा ऐसा भाषा का इस्तेमाल वो कर रहा है सम्राट कि उसके भाषा से लग रहा है कि बीजेपी को जितना क्षति और नुकसान पहुंचाना है उसके भाषा से पहुंच रहा है।
जी।
कभी नीतीश को गाली दे रहा है, कभी लालू जी के बारे में कुछ बोल दे रहा है। तो जो अपना संस्कार उसका ख़त्म हो गया है, संस्कार नहीं है कि बड़े और छोटे का कोई अंतर नहीं समझ रहा है। कोई रिश्तेदारी है का ये लोगों से, नीतीश जी से, ये लोगों से, कि जिस भाषा का प्रयोग वो करता है, ये भाषा का प्रयोग राजनीति में होता है? ऐसा तो नहीं होता है, लेकिन उसको भाषा का ज्ञान ही नहीं है। जो मैं चार दिन के चांदनी या फिर अंधेरी रात वाला जो है नया मौलवी जो प्याज ज़्यादा खाता है ना, वही हाल हो गया है।
जी, आप कह रहे हैं कि सम्राट चौधरी को भाषा का ज्ञान है, लेकिन वो तो कहते हैं कि नीतीश कुमार और लालू यादव पूरी तरह से bihar में अप्रासंगिक हो चुके हैं।
अब उनके लिए हुए होंगे, बाकी देश के लिए और bihar के लिए तो हैले हैं बिजोड़ आदमी, दोनों आदमी।
जी, तो इन लोग के सामने बीजेपी कहीं टक्कर में नहीं है।
हाँ, बट कहाँ ये सब बेकार की बातें आप लोग करते रहते हैं, ना भूतो ना भविष्य हो, ये लोग कहीं टक्कर में कोई आने वाला है।
जी,
वहाँ पर कहाँ, जहाँ लालू यादव और नीतीश कुमार का जहाँ गणित है, उस गणित के सामने सब फेल है, इसलिए तो बेचैनी है। ये लोग है कहाँ, ये लोग में कहीं स्थिरता है? कौन नेता है bihar में? कोई नेता है बता दीजिए। बीजेपी का कौन लीडर है, कोई नाम लीजिए।
सम्राट चौधरी को तो आगे बढ़ा रहे हैं लोग।
अरे सम्राट चौधरी, देखिए हमने एक बार उसको हीरो बनाया था सम्राट को, तो हमने जब हीरो बनाया था, हम ही लोग उसको फिर जीरो बना देंगे।
अच्छा।
बीजेपी का अध्यक्ष मतलब क्या है, कुछ है?
जी,
कितना अध्यक्ष रोड पर बवाते चल रहा है, कोई पूछता है क्या?
चलिए, तो बहुत बहुत धन्यवाद। यह पूर्व सांसद Sadhu Yadav, दिल्ली से News4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।